तो भाई मैं YouTube पर वीडियो देख रहा था, तभी मेरे सामने जुन्नू भाई के ये वीडियो आई। वीडियो का टाइटल देखिए, YouTube monetization खतरनाक अपडेट वीडियो है ये। और यहाँ पर और एक चीज़ देखिए, ट्रिगर्ड इंसान के फोटोज़ है थंबनेल पर। तो मैंने सोचा कि मुझे तो भाई YouTube update के बारे में सारे कुछ पता होते हैं, तो ये मुझसे कैसे छूट गया। हो सकता है मैं किसी दूसरे काम में बिजी था तो ये अपडेट नए आ गए हैं, मुझे पता नहीं। तो मैंने क्या किया, मैंने वीडियो पर तुरंत क्लिक कर दी। क्लिक करके मैंने पूरे वीडियो देखा। यहाँ पर देखिए आधे वीडियो ऑलरेडी चल रही है। तो यहाँ पर देखिए ट्रिगर्ड इंसान कुछ बोल रहा है। ये वीडियो क्लिप जुन्नू भाई ने अपने वीडियो में जोड़ दी। अपडेट क्या है थोड़ी देर में आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी मैं इसे बंद करता हूँ। एक्चुअली ये कोई अपडेट ही नहीं है। यहाँ पर दो इन्फॉर्मेशन जुन्नू भाई ने वीडियो में दिए है। टाइटल जुन्नू भाई ने राइट की ना, ये पूरे के पूरे क्लिक बेल्ट है, क्योंकि इस तरह के कोई भी अपडेट अभी तक यूट्यूब की तरफ से ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया। मैंने बहुत ढूंढ के देख लिया। तो इस वीडियो में जुन्नू भाई ने जो दो अपडेट के बारे में बताया या फिर दो इन्फॉर्मेशन दी है, नंबर वन Copyright Claim के बारे में, जो bollywood, tollywood, hollywood song हम यूज करते हैं हमारे वीडियो में, उससे Copyright Claim आ जाते हैं तुरंत। एक अपडेट वही कॉपीराइट को लेके है और दूसरा जो अपडेट यूट्यूब थंबनेल के बारे में बताया गया है। तो दोनों अपडेट के बारे में बात करेंगे। उससे पहले ट्रिगर्ड इंसान के कौन से वीडियो क्लिप यहाँ पर जुन्नू भाई ने प्ले करके दिखाया, क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट की, वो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। एक्चुअली जुन्नू भाई ने यहाँ पर बताया ट्रिगर्ड इंसान के ब्लॉग चैनल है, उस चैनल पर इस बारे में ट्रिगर्ड इंसान ने बात। पहले मैं वीडियो दिखा देता हूँ, उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन Copyright Claim के बारे में उसके बारे में बात करेंगे। तो मैंने क्या किया, ट्रिगर्ड इंसान सर्च की और उनके चैनल पर आ गए। यहाँ पर वीडियो पर मैंने गया, बहुत सारे मैंने वीडियो देखा, ढूंढा, वो वीडियो मुझे नहीं मिला। मैं क्यों ढूंढा, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन देने से पहले आप लोगों को मैं वेरीफाई करना चाहता था कि ये इन्फॉर्मेशन इतना सही है। ऐसा तो नहीं कि जुन्नू भाई को कुछ गलतफहमी हो गई, ट्रिगर्ड इंसान ने कुछ और बताया, जुन्नू भाई ने कुछ और समझ लिया। हो सकता है कभी-कभी ऐसे हो जाते। तो मैंने बहुत सारे वीडियो में ढूंढा, ऐसे कोई भी वीडियो क्लिप मुझे नहीं मिला। वैसे तो जुन्नू भाई ने बता दिया था, पहले ही मैंने बताया, ब्लॉग चैनल पर ट्रिगर्ड इंसान ने बताया। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर सर्च की ट्रिगर्ड इंसान व्लॉग, तो फिर भी मुझे ऐसे कोई भी चैनल दिखने को नहीं मिला। वैसे तो ट्रिगर्ड इंसान के और भी एक सेकंड एक चैनल है लाइव इंसान, तो ये चैनल पर मैंने गया, यहाँ पर भी मैंने वीडियो पर गया, बहुत सारे वीडियो देखा। यहाँ पर तो अलग टाइप के कंटेंट है, यहाँ पर कोई भी ब्लॉग वीडियो अपलोड नहीं है। मैंने बहुत ढूंढा, तो ढूंढने के बाद मुझे पता चला कि ट्रिगर्ड इंसान के नहीं, ट्रिगर्ड इंसान के मम्मी के नाम पर डिम्पल, उनका जो मम्मी का नेम है डिम्पल मलहन ब्लॉग्स, ऐसे एक चैनल है ट्रिगर्ड इंसान के जो उनके मम्मी के नाम पे है। बहुत सारे यहाँ पर ब्लॉग वीडियो है, देखिए सारे के सारे ब्लॉग वीडियो है मम्मी पापा के साथ, बहुत सारे दोस्तों के साथ भी ब्लॉग है। तो यहाँ पर जाते हुए वो वीडियो मुझे मिल गया फाइनली।
जिस वीडियो में triggeredinsaan इस जो इंफॉर्मेशन के बारे में बात की, Copyright Claim के बारे में। ये जो थर्ड वीडियो, ये वीडियो है रात के 12 बजे। तो इस वीडियो पर मैंने क्लिक की, मैंने बहुत सारे वीडियो चेक की, उसके बाद मुझे मिला। तो इस वीडियो पर मैंने क्लिक कर दी। यहाँ पर देखिए ये वीडियो क्लिप मुझे मिल गया। यही वीडियो क्लिप ध्यान से देखिए, जुन्नू भाई ने अपने चैनल पर काट करके दिखाया आप लोगों को। चलिए मैं वीडियो थोड़ा सुना देता हूँ आपको।
प्रो सिंगर की रिकॉर्डिंग। चलो इसी बात पे कर खाली है वैसे।
देखिए यही वीडियो है।
आ गया, बस कर जाओ, बस कर जाओ। वैसे भी पा, मेरे पापा ने लास्ट टू लास्ट व्लॉग में एक वर्ड बोला था, उस पे कॉपीराइट आ गया।
उस पे कॉपीराइट आ गया।
सुनो, मम्मी ने पापा को बोला था, मैं वो सीन तुम्हें दिखा नहीं सकता और मैं बोलूंगा तो शायद फिर से कॉपीराइट आ जाएगा, तो इसलिए मैं बताता हूँ। मम्मी ने बोला पापा जो है बाल कलर करवा के आया है। रोस्ट
किसका था कमबख्त का? जी का, टी सीरीज का?
जी या फिर सारेगामा,
अरे फिर तो मैंने तो पूरी लाइन गा दी प्रॉपर, ये मेरा डैश डैश पन
पूरा काट दूंगा मैं, कोई नहीं।
पूरा।
वैसे तो वो जो सॉन्ग का लाइन था वो भी triggeredinsaan ने काट दी, क्योंकि उनको डर है कि इस वीडियो में ना क्लेम आ जाए। बात यह है कि यहाँ पर मैं आपको अभी बता देता हूँ, triggeredinsaan के मम्मी के नाम पे एक ब्लॉग चैनल है, डिम्पल मालहन ब्लॉग, मैंने आप लोगों को दिखाया। तो उस चैनल पर एक ब्लॉग वीडियो में triggeredinsaan के पापा ने बाल कलर करके आए हैं और मम्मी ने उनको कुछ बताया, उसके बदले में triggeredinsaan के जो पापा है एक सॉन्ग का लाइन गा दी थी। तो जो सॉन्ग triggeredinsaan के पापा ने उस ब्लॉग में गाए थे, उसके लिए उनके उस वीडियो में जो कंपनी का सॉन्ग है उसकी तरफ से Copyright Claim आ गई। भाई सोच सकते हो, इसीलिए चुन्नू भाई ने टाइटल में रखा youtube monetization खतरनाक अपडेट। वैसे तो ऐसे कोई अपडेट यूट्यूब के अभी तक नहीं आई, आने वाले टाइम पे शायद आएगी कि नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन अभी तक ऐसे कोई न्यूज़ नहीं है। लेकिन triggeredinsaan इतना बड़ा एक यूट्यूबर, उनके जो ये ब्लॉग वीडियो आप लोगों को मैंने दिखाया, यहाँ पर भी वो गाना triggeredinsaan ने गाए थे, लेकिन उसे काट दिया, क्योंकि उन्हें अभी भी डर है कि उस गाने की वजह से उनके इस ब्लॉग वीडियो पर भी क्लेम ना आ जाए। मतलब कोई भी bollywood फिल्म के सॉन्ग आप अपने वीडियो में यूज करना तो दूर की बात, आप अगर अपने मुंह से भी गाओगे तो भी Copyright Claim आ रहे हैं। क्या भाई यूट्यूब पर क्या चल रहा है कुछ पता नहीं। मैं कोई भी गाना मुंह से गा नहीं सकती, ऐसा कभी हो सकता है? उसके लिए भी क्लेम। तो इतना बढ़िया यूट्यूबर बता रहा है, मतलब गलत इन्फॉर्मेशन तो नहीं देगा ना। उनके साथ ये घटना घट चुका है, इसीलिए वो बता रहा है। तो इसीलिए जुन्नू भाई इसे एक अपडेट बता दी। वैसे तो ऐसे कोई भी अभी भी अपडेट नहीं आया, शायद एक गलती हो गई यूट्यूब की तरफ से, मुझे लग रहा है ऐसा हो ही नहीं सकता। और सेकंड जो अपडेट के बारे में जुन्नू भाई ने बताया, अभी तक ऐसे कुछ अपडेट के बारे में मुझे जानकारी नहीं है, क्यों बताया मुझे पता नहीं। मैंने बहुत ढूंढा। यहाँ पर यूट्यूब के दो चैनल है, एक है क्रिएटर इनसाइडर, ऑफिशियल नहीं है, लेकिन यहाँ पर यूट्यूब के सारे अपडेट आ जाते हैं। यहाँ पर जितने सारे अपडेट वीडियो मैंने देखा है, किसी भी जगह पर ऐसे कोई भी अपडेट नहीं है। अपडेट क्या है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ एंड में। और अभी नए नए एक चैनल बना है YouTube creator India, YouTube creator India, ये इंडियन चैनल है, सिर्फ इंडियन यूट्यूबर को हेल्प करने के लिए ये चैनल बनाया गया है। यहाँ पर सारे वीडियो हिंदी में ही आते हैं। यहाँ पर भी मैंने बहुत सारे वीडियो देखा है, ऐसे कोई भी अपडेट नहीं है। जुन्नू भाई ने जो बताया कि अपडेट ये है, मान लो आप अगर YouTube एप्लीकेशन को ओपन करोगे, यहाँ पर अपने चैनल पर लॉगिन हो जाओगे। मान लो मेरा एक चैनल यहाँ पर लॉगिन है डांस ट्यूटोरियल का, तो इस चैनल पर अगर आप योर चैनल पर जाओगे और यहाँ पर कोई भी वीडियो को ओपन करोगे, कोई भी वीडियो को, तो यहाँ से ओपन करने के बाद तो इस वीडियो से यहाँ से आप अपने थंबनेल को चेंज कर पाओगे। ये अपडेट जुन्नू भाई ने बताया कि बहुत सारे चैनल को मिल चुका है, मुझे पता नहीं, ऐसे कोई अपडेट के बारे में मुझे अभी तक जानकारी नहीं है। मैंने सारे चैनल आप लोगों को दिखा दिया, वहाँ पर भी कोई भी जानकारी नहीं है। मैंने ट्विटर हैंडल पर भी चेक की, कोई भी इस तरह का अपडेट अभी तक नहीं आई। हाँ, आप यहाँ से थंबनेल को चेंज कर सकते हो, कैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, किसी भी वीडियो को अगर आप ओपन कर लोगे तो यहाँ से आप अपने थंबनेल को चेंज नहीं कर पाओगे। आप यहाँ से चेंज कर सकते हो एप्लीकेशन से, लेकिन वाया यूट्यूब स्टूडियो कैसे? आप अपने चैनल पर चले जाओ, यहाँ पर देखिए ये जो चैनल है, इस चैनल के बगल में ही आपको चैनल के जो एनालिटिक्स दिख जाते हैं। क्योंकि देखिए मैं एनालिटिक्स पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन के थ्रू ही सारे एनालिटिक्स खुल के आ गए हैं। कुछ भी वीडियो पर देखिए यहाँ पर सारे शॉर्ट्स वीडियो आपको दिखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर सारे लॉन्ग वीडियो आपको दिखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जितने सारे लॉन्ग वीडियो है, किसी भी वीडियो के अगर थंबनेल आपको चेंज करना है, मान लो मुझे इस वीडियो के थंबनेल चेंज करना है, तो इस वीडियो पर अगर मैं क्लिक करूँ तो ये मुझे रिडायरेक्ट करके YouTube स्टूडियो में लेके चला जाएगा। देखिए लेके आ गए। तो यहाँ से पेंसिल के आइकन पर क्लिक करते हुए, यहाँ से फिर से पेंसिल के आइकन पर क्लिक करते हुए थंबनेल को चेंज कर सकता। डायरेक्ट एप्लीकेशन से थंबनेल चेंज करने की कोई भी ऑप्शन अभी तक नहीं है। मेरा चार चैनल है, चार चैनल पर मैं चेक कर चुका हूँ, किसी भी चैनल पर मुझे तो दिखने को नहीं मिला। अगर आप लोगों के चैनल पर कोई भी ऐसे ऑप्शन मिलते हैं, आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। बस यही दो जानकारी मैं देना चाहता था। फर्स्ट जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दिया है कि मुंह से गाना गाने पर Copyright Claim आ जाते हैं, ऐसे अगर सही में कोई भी अपडेट यूट्यूब के आ जाते हैं तो भाई मतलब क्या बताऊं, यूट्यूब पर काम करना ही मुश्किल हो जाएगा सबके लिए। 2023 में क्या होने वाला है और अभी भी आप लोग वही copy paste, reused movies, sports इसके चक्कर में पड़े हो और MCN के चक्कर में पड़े हो। तो बस वीडियो में यही बताना था। अभी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो देख के आपका क्या राय है, आपको कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। बस वीडियो में आज के लिए यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।